हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज के वीडियो में हम लोग Ratio test को पढ़ेंगे। ओके, रुक जाइए, अभी मैं आप लोगों को सिलेबस दिखाती हूँ और आप लोगों को याद दिलाती हूँ आप लोगों को पढ़ना कौन-कौन सा टेस्ट है। ओके, तो ये देखिए आप लोगों का सिलेबस रहा। हम लोग ग्रुप बी इनफाइनाइट सीरीज पढ़ रहे हैं। हम लोग infinite series and its convergence पढ़ चुके हैं, Comparision test पढ़ चुके हैं और कल हम लोग Root test पढ़े थे और आज हम लोग Ratio test पढ़ेंगे। कल मैं जो Root test पढ़ाई थी उसमें से एक स्टूडेंट को एक यूट्यूब पे कमेंट आया था, उनको क्वेश्चन नंबर थ्री जो है ना वो नहीं समझ में आया था। तो चलिए मैं एक बार आप लोगों को क्वेश्चन नंबर थ्री समझा देती हूँ, उसके बाद हम लोग Ratio test को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ओके, तो चलिए, अगर आप लोगों में से सभी को समझ में आ गया था, बहुत सारे स्टूडेंट को, और बहुत को नहीं आया होगा। ओके, तो मैं फिर से एक बार क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को बताती हूँ, आप लोग क्वेश्चन नोट कीजिए, फिर से हम लोग उस क्वेश्चन को समझेंगे। ओके, तो चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोग का यही था, test the convergence of series this. तो हम लोग कैसे करते हैं, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा कौन सा टेस्ट था, Root test था। ओके, ये थोड़ा सा याद दिलवाना चाहूँगी। इसमें हम लोग निकालते क्या है, इसमें हम लोग निकालते हैं limit of n tends to infinity और यू एन के पावर वन बाई एन। देखिए मैं आप सभी को पता होगा, ये सभी का प्रूफ मैं नहीं बता रही हूँ, Root test हो गया, Ratio test हो गया, जो भी टेस्ट है ना ये सभी का प्रूफ अभी नहीं बता रही हूँ। अभी मैं आप लोग को कंसेप्ट समझा रही हूँ और क्वेश्चन सॉल्व करवा रही हूँ। जब क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करेंगे तो उसमें प्रूफ दिया हुआ है ना, तो उसमें हम लोग प्रूफ को कवर कर लेंगे। इस प्रकार हम लोग का एग्जाम्पल पे भी कमांड अच्छा हो जाएगा और प्रूफ पे भी, और प्रूफ तो एग्जाम में आना फिक्स ही है। ओके, तो उसको हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन प्रूफ भी हम लोग देखेंगे, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। हम लोग का ये है test the convergence of series. तो देखिए कैसे हम लोग करते हैं, हम लोग क्या करेंगे, limit of n tends to infinity और यू एन के पावर वन बाई एन, यही हम लोग निकालते थे और इसी का वैल्यू लेस देन वन आता था तो बोलते थे कन्वर्जेंट है, ग्रेटर देन वन आता था तो बोलते थे डाइवर्जेंट है, यही सब। ओके, तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए limit of n tends to infinity है और यू एन आप लोगों का क्या है, n plus one upon n के पावर थ्री के पावर एन स्क्वायर और इसके पावर है आप लोगों का वन बाई एन है। ओके, तो अलग अलग कीजिएगा आप लोग, तो कीजिए तो limit of n tends to infinity है ना, तो यहाँ पे क्या है आप लोग का n plus one upon n के पावर एन स्क्वायर और उसके पावर है वन बाई एन, और नीचे क्या है टर्म आप लोग का थ्री एन और थ्री एन के ये पावर क्या लेना है वन बाई एन। देखिए ये यू एन का लेते हैं ना तो इसका पावर वन बाई एन लेते हैं, तो हम लोग इसका पावर ये जो टर्म दिया हुआ है इसका इसमें भी लेंगे और नीचे वाले टर्म में भी लेंगे। ओके, आप लोग शायद यही समझने में बहुत प्रॉब्लम हुआ होगा, इस वजह से आप लोगों को ये डाउट हुआ। ओके, तो आप लोग इसको इसको कट कर दीजिए और इससे ये कट गया तो नीचे आप लोग का सिंपल थ्री ही बचेगा। और ऊपर देख लीजिए फिर से अच्छे से, limit of n tends to infinity, अगर यहाँ पे लेते तो क्या हो जाएगा वन प्लस, देखिए डिवाइड करते हैं एन बाई एन तो वन हो गया और इसको करेंगे तो वन बाई एन हो जाएगा। और ऊपर क्या है आप लोगों का एन है और नीचे सिंपल थ्री है। और आप लोगों को मैं एक फार्मूला बताई थी, क्या फार्मूला था हम लोगों का, limit of n tends to n one plus one by n के पावर एन जो है ये हम लोगों का बराबर होता है ई के। ये फार्मूला आप लोग याद रखिएगा। ओके, तो इसके जगह पे आप लोग क्या लिख सकते हैं, ई लिख सकते हैं और नीचे में थ्री है। ओके, तो क्या आया आप लोगों का, ई बाई थ्री आया। तो ई का वैल्यू क्या होता है टू पॉइंट सेवन और नीचे है थ्री। तो आप लोग अगर इसको सॉल्व करते हैं तो आप लोग का जो भी टर्म आएगा वो एक से कम ही आएगा। ओके, और जैसा कि आप लोग root test sorry root test में हम Root test में आप लोग पढ़े हैं limit of n tends to infinity u n के power one by n is less than one, this series is convergent by, तो हम लोग क्या लिखेंगे, by by Cauchy root test, by Cauchy root test series is convergent. Okay, इस टाइप से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जिनका भी क्वेश्चन नंबर थ्री प्रॉब्लम था वो हम लोग देख चुके हैं। आज तो हम लोग पढ़ने वाले हैं Ratio test, लेकिन मैं आप लोग को एक Comparision test पे भी बता देती हूँ और एक क्वेश्चन उसका भी सॉल्व करवा देती हूँ, ताकि आप लोग अगर पीछे वाला भूल गए होंगे तो आप लोग को याद आ जाएगा। तो चलिए मैं आप लोग को एक Comparision test पे होमवर्क दी थी, अगर आप सभी को याद होगा तो। तो चलिए हम लोग उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट क्वेश्चन का आंसर दिए ही नहीं, तो मुझे कैसे पता आप लोगों को आया या नहीं। तो चलिए एक क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। चलिए एक क्वेश्चन ये है, ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को होमवर्क में दी थी, लेकिन आप में से कोई भी स्टूडेंट नहीं बताए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो चलिए देखते हैं क्या है, test the convergency of series whose nth term is this. तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, यू एन क्या दिया हुआ है आप लोगों का, यू एन दिया हुआ है one by n sine one by n है। तो हम लोग अगर इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए आप लोगों को एक फार्मूला याद करवाना चाहूँगी मैं। किसका फार्मूला, साइन एक्स का एक्सपेंशन। आप लोग क्लास एलेवेंथ में भी पढ़े होंगे और ट्वेल्थ में भी पढ़े थे और बीएससी में भी ट्रिगोनोमेट्री में मैं आप लोगों को इसका फार्मूला याद दिलाई थी। साइन एक्स का एक्सपेंशन क्या होता है, x minus x cube upon three का factorial, x to the five upon five का factorial minus x to the power upon seven, seven का फैक्टोरियल। इस टाइप से आप लोगों का साइन एक्स का सीरीज होता है। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन बाई एन है और यहाँ है साइन वन बाई एन, तो एक्स के जगह यहाँ क्या है वन बाई एन, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे वन बाई एन। यहाँ क्या लिखेंगे वन बाई एन का क्यूब थ्री का फैक्टोरियल, और यहाँ क्या लिखेंगे one by n to the power five, five का फैक्टोरियल ओके, इसी तरीके से हम लोग अपना लिखते जाएंगे। अगर यहाँ पे एन है, ओके, उसके बाद क्या हो जाएगा, वन अपॉन सेवन हो जाएगा, एन के पावर सेवन अपॉन सेवन का factorial plus dash dash dash. तो हम लोग का यहाँ से क्या आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई सब में करते चले जाइएगा तो one by n square, one by n four, three का factorial, one by n six, five का factorial plus dash dash dash, इस टाइप से आप लोग का यू एन का टर्म बन जाएगा। आप सभी को पता होगा हम लोग कैसे निकालते थे Comparision test से क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते थे। हम लोग सबसे पहले यू एन निकालते थे, यू एन की मदद से वी एन निकालते थे। ओके, उसके बाद हम लोग यू एन और वी एन को डिवाइड करते थे और देखते थे कोई फाइनाइट नंबर आता था तो हम लोग देखते थे वी एन जो है वो कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट। जो वी एन होता था वही यू एन भी हो जाता था और वी एन कन्वर और हम लोगों का जो वी एन है वो कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट वो हम लोग पी सीरीज टेस्ट से सॉल्व कर लेते थे। ओके, याद आ रहा है आप लोग को? धीरे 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 क्वेश्चन को अगर प्रैक्टिस करते रहिएगा तो आप लोग को सभी याद होगा, मतलब क्या Comparision test में क्या करते हैं, Root test में क्या करते हैं। फिर आज हम लोग पढ़ेंगे Ratio test, मतलब ये जो भी टेस्ट है ना, ये सभी टेस्ट में क्या क्या करते हैं पता होगा। तो हम लोग वी एन कैसे मानते थे, अगर आप लोगों को याद होगा वी एन को मानने का, तो हम लोग एन की डिग्री ऊपर देखते थे और एन की डिग्री नीचे देखते थे, जो लोएस्ट डिग्री होता था वही लिखते थे। तो एन के ऊपर कोई भी डिग्री नहीं है तो मतलब वन लिख लीजिए, और एन के नीचे लोएस्ट डिग्री क्या है आप लोग का स्क्वायर है तो वन बाई एन स्क्वायर हो जाएगा। और आप लोगों को पता होगा समेशन ऑफ वी एन क्या हो जाएगा, summation of one by n square. और ये पता होगा summation of one by n p, अगर पी जो है वो एक से बड़ा है तो हम लोगों का सीरीज जो था होता था वो क्या होता था सीरीज, वो सीरीज कन्वर्जेंट होता था। लेकिन हम लोग ये वाला ये पहले नहीं लिख के हम लोग क्या लिखेंगे, ये मैं आप लोगों को थोड़ा सा याद दिलवाई हूँ। हम लोग का पी सीरीज टेस्ट क्या होता है, तो हम लोग पी जो है वो एक से बड़ा है तो हम लिख, लिखते थे by P series test, by P series test series is in convergent, मतलब कि सीरीज इज कन्वर्जेंट। लेकिन इससे पहले हम लोग को क्या करना होता था, हम लोग को यूएन और वीएन का रेशियो निकालना होता था और देखना था, देखना होता था क्या कोई फाइनाइट वैल्यू आता है। तो चलिए हम लोग निकाल लेते हैं उसको। Limit of n tends to infinity U n upon V n. आप लोग क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते रहिएगा, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होगा आप लोग को वीडियो लेक्चर देखने का। वीडियो लेक्चर में जो कंसेप्ट होता है ना वो सिर्फ पाँच मिनट का होता है और इतना लंबा वीडियो जाता है क्योंकि मैं आप लोग को क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाती हूँ, क्योंकि क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से ही आप लोगों का कुछ फ़ायदा होने वाला है, कंसेप्ट जानने से कुछ नहीं होगा। कंसेप्ट तो पाँच मिनट का होता है और फिर भूल ही जाइएगा जब तक क्वेश्चन को प्रैक्टिस आप लोग नहीं करते। तो अगर आप लोग इस दोनों को डिवाइड कीजिएगा तो आप लोग का क्या आ जाएगा, देखिए वन बाई एन स्क्वायर है और यहाँ क्या है one by x power four three factorial x to the power six five factorial dash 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 और डिवाइडेड बाई क्या है आप लोग का डिवाइडेड बाई है वन बाई एन स्क्वायर है। ओके, तो अगर आप लोग डिवाइड करते तो यहाँ आता है वन और यहाँ आता है आप लोगों का इसको डिवाइड करते हैं one by x to three का फैक्टोरियल है, यहाँ एक्स स्क्वायर अपन वन है, मतलब आप लोग का आएगा एक्स स्क्वायर थ्री का फैक्टोरियल प्लस क्या आएगा x to the power four और फाइव का factorial plus dash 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 इसी टाइप से आएगा। ओके, और आप लोगों को यहाँ पे क्या है, limit of n tends to infinity, limit of n tends to infinity, और एन इन्फिनिटी रखिएगा तो वन अपन इन्फिनिटी जीरो हो जाएगा, मतलब ये सारा टर्म जो है ये आप लोगों का जीरो के बराबर है, तो आप लोगों का इसका वैल्यू जो आया ये वन आया, तो ये वन जो आया ना ये आप लोगों का क्या है, एक फाइनाइट वैल्यू है। ओके, तो जैसे ही हम लोगों का लिमिट ऑफ, जैसे ही हम लोग का क्या, जैसे ही हम लोग का limit of n tends to infinity U n upon V n एक फाइनाइट वैल्यू आता है, तो हम लोग अब वी एन की कन्वर्जेंट कन्वर्जेंट चेक करते हैं, ये वी एन जो है ये कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट। तो वी एन जो कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट ये हम लोग पी सीरीज टेस्ट से देख लेंगे, ये हम लोग का कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट। तो हम लोग देखें पी जो है वो एक से बड़ा है, तो यहाँ पे तो ये जो है ये आप लोगों का दो है ना, तो ये मतलब पी एक से बड़ा है तो हम लोग बोलेंगे सीरीज कन्वर्जेंट है। तो हम लोग क्या लिखेंगे लास्ट में, लिखेंगे वी एन जो है ये कन्वर्जेंट है, तो by Comparision test summation of U n is also convergent. Okay, कहाँ पे लिख दूँ, यहीं पे इतना जगह में लिख देते हैं। ओके, क्या लिखेंगे, by Comparision test, by Comparision test summation of U n is also convergent. Okay, समझ में आ गया आप लोगों को ये क्वेश्चन। हम लोग क्या देखे, हम लोग सबसे पहले देखे आज एक क्वेश्चन प्रॉब्लम था, नाम तो याद नहीं है लेकिन जिसका भी था, ये क्वेश्चन नंबर थ्री प्रॉब्लम था, तो मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन नंबर थ्री बता दी। और आप लोगों को होमवर्क क्वेश्चन दी थी एक, तो होमवर्क क्वेश्चन भी क्वेश्चन दो दी थी आप लोग तो एक बता दी, और आप लोग दूसरा क्वेश्चन सॉल्व कर ही लिए होंगे, कुछ ज़्यादा खास तो था ही नहीं उसमें। ओके, या फिर मैं सॉल्व करके बता दूँ, आप लोग कमेंट में भी तो नहीं बोले नहीं बना है सॉल्व कर दीजिए, इसलिए मैं छोड़ ही देती हूँ उसको। अब हम लोग जो आज मेन टॉपिक है आज के क्लास का, Infinite seriesRatio test जो है ना, ये Ratio test को अब हम लोग पढ़ते हैं और हम लोग इसको समझते हैं। ओके, देखिए मुझे आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछना था। मैं ये जो जो भी टेस्ट है ये टेस्ट लिख के लाती हूँ और ये आप लोगों को अच्छे से समझा देती हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों का क्वेश्चन सॉल्व करवाती हूँ। तो क्या आप लोग ये चाहते हैं कि मैं ये जो वीडियो बना रही हूँ उसी टाइम ये लिखूँ या पहले से ही इतना जो पाँच मिनट का कंसेप्ट है ये लिख के आती हूँ? क्योंकि एक मुझे टेलीग्राम पर मैसेज आया था, ये मैं आप लोगों को पढ़ाने के दौरान ही लिखूँ ताकि उससे आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा। आप लोगों का क्या राय है, ये जो लिख के आ, मैं लिख के लाती हूँ इतना ताकि टाइम कम लगे और ज़्यादा कंसेप्ट को मैं कवर करवा पाऊँ, ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा पाऊँ ताकि आप लोग अच्छा स्कोर कर सके। मतलब कि क्वेश्चन प्रैक्टिस से, से ही तो मैथमेटिक्स तो प्रैक्टिस ही होता है ना, तो इसीलिए मैं आप लोग को जो कंसेप्ट होता है वो लिख के लाती हूँ। लेकिन क्या आप लोग चाहते हैं मैं इसी आप लोग के सामने ही वीडियो बनाने के दौरान ही ये सब लिखूँ? आप लोगों का क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो चलिए आज तो हम लोग ऐसे ही लिख के ही कर लेते हैं, नेक्स्ट टेस्ट से हम लोग जो है ना वो हम लोग अगर आप लोग का जो राय होगा वैसे ही करूँगी।
तो देखिए क्या है आप लोगों का इनफाइनाइट जो Ratio test है ये डी अल्बर्ट साहब दिए थे, तो नाम पड़ गया था इनके नाम पे ये ratio D Alembert ratio test, okay, D Alembert's ratio test. लेकिन हम मैं आप लोगों को इसको Ratio test ही बोलिए, काम चल सकता है। तो देखिए इस टेस्ट में हम लोग क्या करते हैं, इस टेस्ट में हम लोग यू एन प्लस वन और यू एन दोनों को डिवाइड करते हैं और एक से कम आता है तो हम लोग बोलते हैं सीरीज जो है ये हम लोगों का कन्वर्जेंट है। उसके बाद अगर हम लोग ये डिवाइड मतलब कि U N plus one by U N divide करते हैं और वन से बड़ा आता है तो हम लोग बोलते हैं सीरीज जो है ये डाइवर्जेंट है। और ये अगर हम लोग वन के बराबर आता है तो हम लोगों का टेस्ट फेल कर जाता है, और टेस्ट फेल कर जाता है तो उसके लिए फिर एक नया टेस्ट है, ओके, जो आप लोग को नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में देखने को मिलेंगे। टेस्ट फेल कर जाएगा तो फिर हम लोग कैसे पता करेंगे ये कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट, तो उसके लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में उसका टेस्ट देखेंगे। आज हम लोग यही इतना कंसेप्ट था। अगर हम लोग का लेस देन वन आता है तो हम लोग बोलेंगे कन्वर्जेंट है, ग्रेटर देन वन आता है तो हम लोग बोलेंगे डाइवर्जेंट है, अगर इक्वल वन के आता है तो हम लोग बोलेंगे टेस्ट यहाँ पे फेल कर रहा है, ओके। और एक छोटा सा कंसेप्ट है, ये वाला कंसेप्ट को याद रखिएगा, ओके, ये बस आगे काम आएगा। अगर limit of n tends to infinity U N equal to zero आता है तो हम लोग बोलेंगे कन्वर्जेंट है, और limit of n tends to infinity U N जो है वो ग्रेटर देन जीरो के आता है तो हम लोग बोलेंगे डाइवर्जेंस है। अब हम लोग क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हैं, ओके, दो चार क्वेश्चन बना लेते हैं, फिर हम लोग वीडियो लेक्चर को समाप्त करेंगे, ओके। चलिए अब हम लोग एक क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं और अपने इस कंसेप्ट को भी मजबूत बनाते हैं, ओके। देखिए जैसा कि मैं आप लोगों से टेलीग्राम पे एक पोल करवाई थी और पूछी थी आप लोगों से क्या आप लोगों से इनफाइनाइट सीरीज के क्वेश्चन बन रहे हैं, तो 50% स्टूडेंट बोले हाँ बन रहा है और 50% बोले नहीं बन रहा है, और कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जो बोल रहे थे उनके पास बुक ही नहीं है, वो वीडियो के अलावा कुछ नहीं देखते। तो देखिए अगर जिनसे नहीं बन रहा है ना वो आप लोग अपना टेलीग्राम पे क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं, ओके, और जिनसे बन रहा है वो क्वेश्चन को सॉल्व करके भेज देंगे। चलिए देखिए क्वेश्चन को लिखिए, क्वेश्चन लिखिए, test the convergence, test the convergence x plus three by fifteen x x square. देखिए आप लोग ये मत सोचिए एक ही दिन जब पूरा वीडियो आ जाएगा तो एक दिन बैठ के पूरा इनफाइनाइट सीरीज कंप्लीट कर लेंगे। अगर वैसे देखते हैं तो आप लोग के अंदर बहुत सारा डाउट चलने लगेगा और डाउट हमेशा रहेगा ही। आप लोग डेली जो जो एक एक वीडियो प्रोवाइड होता है ना, तो डेली सात बजे ही आइए, इस क्लास को अटेंड कीजिए और डेली अपना डाउट को दूर कीजिए। चलिए क्वेश्चन लिखिए, x plus three by fifteen x square plus fifteen by seventeen x four plus dash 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 n square minus one n square plus one x to the power n. चलिए हम लोगों को सॉल्व करना है, तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले हम लोग लिखते हैं यू एन टर्म को। तो हम लोग का यू एन क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखिए, N square minus one upon n square plus one और यहाँ है x to the power n. तो आप लोगों को पता होगा हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं Ratio test को। तो Ratio test के लिए यू एन दिया हुआ है और हम लोग यू एन प्लस वन को निकालेंगे। तो एन के जगह एन प्लस वन डालिए, एन प्लस वन का square minus one upon n plus one का square plus one x to the power n plus one. हम लोग निकाले हैं, यू एन तो दिया हुआ है, यू एन की मदद से यू एन प्लस वन निकाले, एन के जगह पे हम लोग को सिर्फ एन प्लस वन को रिप्लेस करना था। आप लोगों को पता होगा क्या होता है रे-, Ratio test. तो Ratio test होता है, देखिए रेशियो नाम से ही आप लोगों को कुछ कुछ लग रहा होगा, रेशियो मतलब डिवाइड करना होता है। तो चलिए हम लोग दोनों को डिवाइड करते हैं। ओके, अगर याद नहीं रहता है ना किसमें क्या करना होता है तो आप लोग ऐसे देख सकते हैं। ये देखिए मैं क्या कर रही हूँ, मैं आप लोग को एक एक वीडियो प्रोवाइड करके एक एक टॉपिक प्रोवाइड करवा रही हूँ। एक आप लोग को रिवीजन वीडियो आएगा, टोटल दो घंटा का होगा और उसमें हम लोग पूरा कंसेप्ट, जितने भी कंसेप्ट सीखे हैं सब कुछ रिवीजन कर लेंगे। ओके, तो limit of n tends to infinity u n plus one u n equal to this. तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। चलिए दोनों को डिवाइड करते हैं। तो हम लोग देखिए इसको क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप लोग का एन प्लस वन का स्क्वायर माइनस वन और n plus square plus one और यहाँ है x to the power n plus one और डिवाइड करेंगे तो ये टर्म यहाँ आएगा, इसको डिवाइड करना है n square minus one x to the power n और यहाँ पे आएगा आप लोग को n square plus one. Okay, तो अब हम लोग इसको क्या करेंगे, इसका होल स्क्वायर तोड़िए। देखिए n square plus one plus two n minus one, यहाँ है x to the power n plus one है और ये ऊपर जाएगा तो यहाँ पे सिर्फ बचेगा एक्स और यहाँ पे बचेगा आप लोग को एन स्क्वायर प्लस वन, यहाँ पे बचेगा n square plus one plus two n plus one और यहाँ पे बचेगा आप लोग का एन स्क्वायर माइनस एन। तो ये प्लस वन ये कट कर दीजिए, तो आप लोग को यहाँ पे एन स्क्वायर अगर कॉमन लेते हैं तो one plus two by n बचेगा और यहाँ पे एक्स को उधर कर देंगे, यहाँ से एन स्क्वायर कॉमन लेते हैं तो one plus one by n square बचेगा और यहाँ पे है आप लोगों का एक्स, इसमें भी कॉमन लीजिए तो क्या बचेगा, एन स्क्वायर कॉमन ले रहे हैं तो यहाँ पे बचेगा वन और यहाँ पे ये टू है तो टू बाई एन स्क्वायर हो जाएगा, टू बाई एन स्क्वायर और यहाँ पे आप लोग का आ जाएगा टू बाई एन और इसमें एन स्क्वायर कॉमन लीजिएगा तो one minus one by n square बचेगा। ओके, और ये सभी में आप लोग ये लगाते चलिए, limit of n tends to infinity, limit of n tends to infinity और क्या करना है, limit of n tends to infinity, ये सभी में लिखते चलना है। इसको छोड़िएगा तो फिर आप लोग के एग्जाम में मार्क्स कम हो सकता है। चलिए अब हम लोग एन इन्फिनिटी रखेंगे तो ये तो गया, इससे ये गया, इससे ये गया, एन इन्फिनिटी रखेंगे तो यहाँ पे वन आ जाएगा, मतलब two upon infinity, anything upon infinity zero हो जाएगा तो ये वन बचेगा, यहाँ भी वन बचेगा और ये भी दोनों गया तो यहाँ पे आप लोग को वन बचेगा, यहाँ भी वन बचेगा और यहाँ एक्स बचेगा। मतलब टोटल आप लोगों का जो आंसर आएगा इसका एक्स आएगा इसको सॉल्व करने पे। ओके, कैसे सॉल्व करना है समझ में आया? कुछ तो हम लोग किए ही नहीं, कॉमन लेके कट कर दिए और एन के जगह इन्फिनिटी डाल डाल देंगे तो एनीथिंग अपन इन्फिनिटी जो होता है ये आप लोगों का जीरो आता है। ओके, तो आप लोग का जो आंसर इसका आया वो आप लोग का आया एक्स। तो हम लोग क्या पढ़े हैं अभी थोड़ी देर पहले Root test में, थोड़ा सा समराइज करते हैं। तो हम लोग पढ़े हैं Root test में क्या पढ़े हैं, अगर हम लोग U N plus one divided by U N करते हैं तो लेस देन वन आता है, तो हम लोग बोलते हैं कन्वर्जेंट है। और हम लोग U N plus one upon U N निकालते हैं, ग्रेटर देन वन आता है तो हम लोग क्या बोलते हैं, डाइवर्जेंट है। और क्या करते हैं हम लोग, U N plus one upon U N equal to one आता है तो हम लोग बोलते हैं यहाँ पे टेस्ट जो है ये फेल कर रहा है। समझ में आया? तो हम लोग देखिए अब हम लोग का यहाँ एक्स आ गया तो हम लोग क्या बोलेंगे, कैसे लिखेंगे ये ध्यान दीजिए। तो हम लोग लिखेंगे गिवन सीरीज इज, क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो लिखेंगे by ratio test, by ratio test, by ratio test given series is convergent, given series is by ratio test given series is convergent if x का जो वैल्यू होगा वो लेस देन वन। अगर x का वैल्यू हम लोग x से कम लेते हैं तो हम लोग का कन्वर्जेंट आएगा। और डाइवर्जेंट कब होगा, डाइवर्जेंट होगा if x greater than one. और टेस्ट फेल कहाँ कर रहा है, और टेस्ट जो है ये फेल कर रहा है आप लोगों का if x equal to one. तो अब हम लोग चेक करेंगे x इक्वल टू वन पे टेस्ट फेल कर रहा है तो फिर हम लोग कैसे पता करें x इक्वल टू वन पे कन्वर्जेंट होगा या फिर डाइवर्जेंट होगा। तो इसके लिए मैं आप लोग को शुरू में एक छोटा सा कंसेप्ट बताई हूँ, उसी से हम लोग पता करेंगे x इक्वल टू वन पे क्या होगा। तो चलिए यू एन टर्म क्या है ये देख लीजिए आप लोग पहले। यू एन टर्म ये है, अगर हम लोग x इक्वल टू वन रखते हैं तो वन के पावर कुछ भी कीजिएगा तो वन ही आएगा। तो हम लोग अगर x के जगह पे वन रखते हैं तो हम लोग का यू एन जो टर्म हो जाएगा वो यू एन टर्म हम लोग का आएगा एन स्क्वायर माइनस वन और एन स्क्वायर प्लस वन। ये टर्म कब आता है, ये हम लोगों का x इक्वल टू वन पे ये टर्म आता है। तो हम लोग x इक्वल, तो हम लोग एक आप लोग को मेथड में बताई थोड़ी देर पहले, अगर आप लोग को याद होगा तो एक बार फिर से मैं आप लोग को याद दिलाना चाहती हूँ। क्या किए थे हम लोग, अगर limit of n tends to infinity U N equal to zero आ रहा था तो हम लोग क्या बोले थे, तो हम लोग बोले थे यहाँ पे जो है कन्वर्जेंट होने वाला है। तो यहाँ पे जो है वो हम लोगों का कन्वर्जेंट होने वाला है। अगर लिमिट निकालेंगे n tends to infinity, U N तो पता है ना, तो हम लोग यहाँ पे limit n tends to infinity निकालेंगे तो यू एन अगर निकालते हैं तो जीरो आता है, तो हम लोग बोलेंगे कन्वर्जेंट है।
और अगर हम लोग limit n tends to infinity निकालते हैं यू एन, और वो हम लोग का आ जाता है ग्रेटर देन जीरो, तो हम लोग बोलेंगे डाइवर्जेंट है। ओके, तो चलिए हम लोग चेक करते हैं एक्स इक्वल टू वन पे हम लोग का क्या होने वाला है। तो चलिए इसको निकालिएगा तो limit of n tends to infinity u n क्या है, एन स्क्वायर माइनस वन और n square plus one. Okay, तो हम लोगों का यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए limit of n tends to infinity n square अगर कॉमन लेते हैं तो one minus one upon n square divided by n square one plus one by n square. Okay, तो ये ये कट गया, तो हम लोग को यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से हम लोग का आंसर आ रहा है वन आ रहा है। ओके, तो अगर आप लोग इसको सॉल्व करते हैं तो आप लोगों का आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा वन, जो कि आप लोगों का ए वन जो है ये जीरो से बड़ा है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, एक्स इक्वल टू वन पे हम लोगों का ये जो एक्स इक्वल टू वन पे जो होगा हम लोगों का सीरीज जो होगा वो डाइवर्जेंट हो जाएगा। ओके, तो हम लोग टोटल आंसर में कैसे लिखेंगे, देखिए एक से बड़ा आ गया तो हम लोग क्या बोलेंगे, डाइवर्जेंट है। तो हम लोग टोटल लिखेंगे series is convergent, series is convergent when x is less than 1। Okay, series is convergent when x is less than 1 and series is and series is divergent, divergent x greater than और इक्वल टू 1। ओके, तो हम लोग इस टाइप से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग क्या देखें, आज के वीडियो में हम लोग सीखे हैं Ratio test. क्या होता है Ratio test, चलिए मैं एक बार और आप लोगों को दिखा देती हूँ ताकि आप लोग को किसी भी प्रकार का कोई डाउट ना रहे। तो हम लोगों का Ratio test में होता क्या है, हम लोग u n plus one, u n तो क्वेश्चन में गिवन रहता है और यू एन में जो हम लोगों का इक्वेशन दिया हुआ रहता है ना, अगर नहीं दिया हुआ है तो हम लोग उसी की मदद से यू एन पता करते हैं। यू एन जब पता है तो यू एन प्लस वन भी लिख देते हैं, दोनों को डिवाइड करते हैं, एक से कम आता है तो हम लोग बोलते हैं डाइवर्जेंट है, एक से बड़ा आता है तो हम लोग मतलब एक से कम आता है तो हम लोग बोलते हैं कन्वर्जेंस है, अगर हम लोग का एक से बड़ा आता है तो हम लोग बोलते हैं डाइवर्जेंट है, और एक के बराबर आता है तो हम लोग बोलते हैं टेस्ट फेल हो गया। तो जब एक के बराबर आ जाता है तो टेस्ट फेल हो गया एक्स इक्वल टू वन पे, तो हम लोग कैसे पता करेंगे वहाँ पे जो है ना वो कन्वर्जेंट होगा या फिर डाइवर्जेंट होगा। तो हम लोग उसके लिए एक छोटा सा कंसेप्ट में बताई, उसके लिए हम लोग करते क्या है, हम लोग limit of n tends to infinity u n निकालते हैं। तो अगर हम लोग का वो जीरो आ जाता है तो हम लोग बोलते हैं वहाँ पे कन्वर्जेंस होगा, और जीरो से बड़ा आता है तो हम लोग बोलते हैं डाइवर्जेंस होगा। ये छोटा सा एक कंसेप्ट सीखे हैं, जब टेस्ट फेल करता है तो हम लोग इसी का ऐसे ही सॉल्व करते हैं। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो टॉपिक सीखने वाले हैं ना, तो टेस्ट जहाँ पे फेल कर रहा है ना एक्स इक्वल टू वन पे, तो हम लोग कैसे टेस्ट, टेस्ट लगा के हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, उसका मेथड जो होता है उसका मेथड का जो नाम है वो रैब टेस्ट है। ओके, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे जब हम लोगों का Ratio test फेल करता है x इक्वल टू वन पे, तो हम लोग रेव टेस्ट का सहारा लेके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो रेव टेस्ट क्या होता है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं हम लोग क्या क्या पढ़ लिए हैं और क्या क्या बाकी है। हम लोग का infinite series and its convergence complete है, Comparision test कंप्लीट है, Root test कंप्लीट है और इस तरीके से आज हम लोगों का Ratio test भी कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे रेव टेस्ट। कल हम लोगों का रेव टेस्ट आएगा, उसके बाद धीरे धीरे मैं सभी टॉपिक आप लोगों को कंप्लीट करवा दूंगी। ओके, तो ठीक है, इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video and thanks for coming Supriyaeducationhub. और आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आप लोगों से क्वेश्चन बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है। ओके, अगर नहीं बन रहा है तो टेलीग्राम पे क्वेश्चन भेजिएगा, देखूंगा ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो अभी नहीं बन रहा है। और अगर नहीं भी बनेगा तो टेंशन भी नहीं लेना, क्योंकि अभी पूरा टॉपिक नहीं पढ़े हैं। ओके, जब तक हम लोग पूरा टॉपिक पढ़ लेंगे उसके बाद नहीं बनेगा तो टेंशन वाली बात है। ओके, आप लोग इंतजार कर रहे होंगे ये सभी का प्रूफ का, तो प्रूफ भी मिलेगा जब क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करेंगे ना, तो क्वेश्चन बैंक को जो जो पूछा गया होगा बस उसी का प्रूफ करेंगे, पूरा प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। ओके, तो ठीक है, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching my video and thanks for coming Supriyaeducationhub. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा, all the best for your next exam. चलिए, थैंक यू, बाय।